तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं KTM Duke 250 के प्राइस के बारे में। ये दोस्तों हमें क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है भाई, कोई भी चीज़ हम खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। दोस्तों KTM Duke 250 ex showroom price आती है two lakh forty one thousand, दो लाख इकचालीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है ये आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के On Road Price के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ठीक है दोस्तों, ये हमारे यहाँ On Road Price आ रही है लगभग टू सेवेंटी, दो सत्तर के आसपास की ऑन रोड हमारे यहाँ आ रही है। अब आप लोगों का इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं दोस्तों इस बाइक के टॉप फाइव रीज़न के बारे में। दोस्तों सबसे पहला जो रीज़न निकल के आता है इस बाइक का, वो निकल के आता है इसका लुक एंड डिज़ाइन। अब देखिए जाहिर सी बात है भाई, अगर हम कोई स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं, मतलब भाई हम सीधा सीधा तीन लाख रुपए हम डाल रहे हैं, तो भाई हमें जो एक बेहतर बाइक चाहिए, मतलब एक लुकिंग वाइज भी बाइक अच्छी होनी चाहिए, करेक्ट ना। तो भाई 250 एक बहुत ही फंकी और बहुत ही सेक्सी बाइक है, और KTM की बाइक है तो भाई लुक एंड डिज़ाइन तो भाई फर्स्ट मेडिटेरी आपको पता है, तो भाई यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको इसका जो लुक एंड डिज़ाइन है वो आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। कंपनी ने दोस्तों इसका काफ़ी अच्छा लुक एंड जो डिज़ाइन है इसका दिया हुआ है, डिज़ाइन के मामले में कोई डाउट नहीं दोस्तों, काफ़ी अच्छी जो है बाइक निकल कर आती है। तो ये भी एक रीज़न है जिस रीज़न से दोस्तों आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न आप कह सकते हैं। ठीक, चलिए बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट रीज़न के बारे में, तो है दोस्तों इसका पावर एंड परफॉर्मेंस। देखिए आपको पता भाई, अगर हम KTM बाइक के साथ में जा रहे हैं तो भाई जाहिर सी बात है कि भाई इसमें आप लोगों को जो है ना बहुत ही प्यारा वाला पावर मिलेगा। ये 25 का टॉर्क जनरेट करती है और थर्टी वन का, थर्टी वन का पीएस पावर जनरेट करती है। यानी इस बाइक में आपको पावर एंड टॉर्क बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है दोस्तों। ये इतना ज़्यादा है कि भाई किसी भी 250 सेगमेंट की बाइक में इतनी पावर आपको नहीं मिलती जितनी आपको इस बाइक में देखने को मिलेगी, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। यानी ये भी बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों इसका पावर एंड परफॉर्मेंस कि आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। ठीक दोस्तों, नेक्स्ट रीज़न है इसे लेने का वो है दोस्तों इसका इंजन। अब देखिए भाई, आप जानते हैं किसी भी बाइक का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है उसका हार्ट, यानी कि उसका इंजन। अब इंजन क्वालिटी अच्छा है तो पूरी बाइक बेहतर है, और इंजन क्वालिटी अच्छी नहीं है तो फिर बाइक भी बेहतर नहीं है, सीधी सी बात है। आपको मैं बताना चाहूँगा इसका जो इंजन क्वालिटी दोस्तों आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। आप किसी और बाइक से कंपेयर कर लीजिए, जितना बेहतर इंजन क्वालिटी आपको इसका देखने को मिलेगा ना, उतना बेहतर आपको इंजन क्वालिटी जो है किसी और मतलब बाइक में देखने को नहीं मिलेगा। इस मामले में जो है KTM बहुत अच्छे अपने इंजन को मैनेज किया है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जिस रीज़न से आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है इस बाइक को खरीदने का, वो है दोस्तों इसका फीचर। आपको मैं बता दूं दोस्तों इस बाइक का जो फीचर है ना वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये इतना बेहतर देखने को मिल जाता है कि भाई मैं आपको बता दूं कि भाई मतलब इसमें आपको जो है ना फुली एलसीडी पैनल आपको मिल रहा है, आपको सारे फीचर मिलेंगे। भाई आप कह सकते हैं जितने फीचर इमेजिन कर सकते हो ना उतने फीचर आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो फीचर्स के मामले में भी ये बहुत अच्छी निकल कर आती है। दोस्तों नेक्स्ट रीजन इस बाइक को खरीदने का है दोस्तों इसका ब्रेकिंग। आपको बता दूं इस बाइक की जो ब्रेकिंग है दोस्तों आपको बहुत तगड़ी देखने को मिलेगी। पहले तो आपको पता है कि इसमें आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है, तो ये एक ब्रेकिंग है। दूसरा कारण है काफ़ी बड़ी प्लेट, फ्रंट में 320 mm की प्लेट है, रियर में 240 mm प्लेट है, तो ये भी एक कारण है। और तीसरा कारण है दोस्तों इसमें आपको फ्रंट में फोर पिस्टन कैलिपर मिलते हैं, तो पिस्टन की क्वालिटी भी आपको मतलब कैलिपर भी आपको बहुत तगड़े देखने को मिल रहा है, तो ये भी एक रीज़न है जिस रीज़न से आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है इस बाइक को खरीदने का, ठीक है, वो निकल के आ जाता है दोस्तों इसका सस्पेंशन। आपको मैं क्लियर करूँ दोस्तों इस बाइक में आपको जो सस्पेंशन देखने को मिलता है आपको बहुत तगड़े देखने को मिलेंगे। फ्रंट में इसमें आपको 43 mm के यूएसडी यानी कि अप से डाउन सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। रियर में दोस्तों इसमें आपको जो सस्पेंशन है वो आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा, यानी कि सस्पेंशन क्वालिटी है वो भी आपको इस बाइक में बहुत बेहतर देखने को मिलेगी। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तों जिस कारण से आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों इससे खरीदने का जो नेक्स्ट कारण निकल के आता है वो निकल के आता है दोस्तों इसका कंफर्ट। आपको बता दूं KTM Duke 250 एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंफर्टेबल बाइक है भाई। मतलब आपको मैं बता दूं ये बाइक इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल है कि आप इस बाइक को जो है मिनिमम मैं आपको बता रहा हूँ 250 किलोमीटर से 300 किलोमीटर भी कंटिन्यू चलाएंगे तो भी आपके बैक में एंड शोल्डर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों जिस रीज़न से आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है इस बाइक को खरीदने का, ठीक है, वो निकल के आ जाता है दोस्तों इसका फीडबैक। देखिए दोस्तों इस बाइक का जो फीडबैक है ना वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। भाई इसका फीडबैक आपको इतना बेहतर मिल रहा है कि मैं आपको बता दूं, आप किसी से भी पूछेंगे तो वो आपको ये बोलेगा कि भाई आप जो है ना आग बंद करके जाइए 250 के साथ में, एक बेस्ट बाइक के साथ में आप जा रहे हैं। तो भाई ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जिस रीज़न से दोस्तों आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से दोस्तों मतलब रिव्यू अगर भाई इसका अच्छा आ रहा है, मतलब निगेटिव पॉइंट ज़्यादा नहीं आ रहा है, तो जाहिर सी बात है भाई लोग फिर इसे खरीदेंगे खरीदेंगे। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिस कारण से दोस्तों आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। बाकी दोस्तों सारे रीज़न मैंने आपको बताया, अगर आपके हिसाब से कोई और रीज़न है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको ये बाइक कैसे लगती है आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटे से इंटरेस्टिंग वीडियो दोस्तों अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।